गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, मैं राहुल कुमार झा। आज मैं आप सबको बताने जा रहा हूँ कि board exam का प्रेशर कैसे कम किया जाए और बोर्ड एग्ज़ाम्स में कैसे अधिक से अधिक नंबर लाया जाए। बच्चों, मैंने एमएससी किया, बीएड किया, सीटीईटी क्वालिफाई किया, एसटीईटी क्वालिफाई किया, बहुत सारे एग्ज़ाम्स मैंने दिए हैं। तो जाहिर सी बात है कि उसका एक्सपीरियंस भी है, कैसे हम एग्ज़ाम में आसानी से पास हो सकते हैं या कैसे पास नहीं होते, अच्छी तरह से जानते हैं। इसलिए आज अपने ही बच्चों के द्वारा जब बहुत प्रोत्साहित किया गया तो मैं ये यूट्यूब चैनल के माध्यम से बच्चों को पढ़ाना प्रारंभ किया। ज़्यादा कुछ तो मैं नहीं जानता हूँ, नहीं मेरे पास बहुत अच्छा सेटअप है, धीरे धीरे मैं सारा सेटअप वगैरह भी बैठा लूँगा। तो आपसे आग्रह है कि आप हमारे मेरे वीडियो को अधिक से अधिक लाइक, शेयर, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों से भी सब्सक्राइब कराएं ताकि मेरा चैनल फेमस हो। अब मैं आपको बताने जा रहा हूं कि board exam का प्रेशर, board exam का जो प्रेशर बच्चों पे है वो कैसे कम किया जा सके। सबसे पहले बच्चों, जो पहला आइडिया है वो ये है कि आप board exam का डर अपने मन से हटा दीजिए। Board exam भी एक आम एग्ज़ाम जो आपके विद्यालय प्रशासन या आपके स्कूल के द्वारा लिया जाता है वैसा ही होता है। उसमें भी एक टीचर होते हैं, वही डेस्क बेंच, वही रूम, वही सब कुछ रहता है, कोई हार्ड नहीं। सिर्फ हमारे सोसाइटी में ये फेमस हो गया कि भाई board exam है तो इसमें तो आपको टेंशन लेना है, तो लोगों के द्वारा आपको प्रेशर दिया जाता है। एग्ज़ाम हॉल में जब आप पहुंचिएगा तो आपको कोई प्रेशर नहीं रहेगा और आप लीजिएगा भी नहीं, एकदम आराम से जैसे आप अपने स्कूल के एग्ज़ाम में एग्ज़ाम देने जाते हैं वैसे आप board exam में जाइए। और वैसे जाने के बाद किसी भी प्रकार की कोई परेशानी नहीं होगी। आप अपने इन्विजिलेटर से बात कर सकते हैं, जो भी प्रॉब्लम है, परेशानी आप उनसे शेयर कर सकते हैं जैसे आप अपने स्कूल के एग्ज़ाम में शेयर करते हैं। तो पहला आइडिया है कि हम किसी भी प्रकार का टेंशन ना लें कि भाई board exam है, board exam भी एक आम एग्ज़ाम की तरह होता है। दूसरा आइडिया है कि बच्चों एग्ज़ाम में अधिक नंबर पाने के लिए सबसे पहले सुबह सुबह उठना सीखिए। सुबह पाँच बजे आप उठ करके और अगर पढ़ते हैं तो वो ज़्यादा से ज़्यादा समझ में आता है। बच्चों सुबह में माहौल शांत रहता है, शोरगुल कम रहता है। उस समय जो टॉपिक, जो सब्जेक्ट आपको नहीं समझ में आता आप उसको याद करने का प्रयास कीजिए, क्योंकि शांति के समय जब हमारे माहौल माने मोहल्ले में या हमारा माहौल आसपास का शांत रहता है तो हमारे ब्रेन में जो हम बोलते हैं वो तुरंत जाता है। बोल करके पढ़ने के टाइम में चारों तरफ से हमारे ब्रेन में वह बात जाता है और वो स्टोर होता है और वो लंबे समय तक स्टोर रहता है। तो इसलिए सुबह सुबह जगें और जो हार्ड टॉपिक लगे उसको आप उस समय याद करें तो आपको निश्चित याद होगा। तीसरा आइडिया है कि बच्चों जब भी किसी सब्जेक्ट को आप पढ़ते हैं, खास करके मैथ और साइंस, उस समय आप हार्ड चीज़ को पहले मत देखें। आमतौर पे बच्चे वही करते हैं कि पहले हार्ड टॉपिक को देखते हैं, हार्ड चीज़ को पढ़ना चाहते हैं, हार्ड के चक्कर में आसान वाला छोड़ देते हैं। जबकि किसी भी board exam में 20 से 30 परसेंट ही हार्ड क्वेश्चन आते हैं, 40 से 50 परसेंट क्वेश्चन आसान ही रहते हैं। तो हम पहले आसान वाला बनाएं। जैसे आपको मैथ में एक एग्जाम्पल देते हैं, लगभग लगभग ज़्यादातर board exam में जो टेंथ का मैथ है उसमें ट्रिग्नोमेट्री, त्रिकोणमिति नाम का एक चैप्टर है, जिसमें मेरे समझ से जो हार्ड टॉपिक है वो ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी है। जैसे बिहार बोर्ड में जो एनसीईआरटी की बुक है उसमें 10.4 चैप्टर है आइडेंटिटी का, वो सबसे हार्ड है। ज़्यादातर बच्चे उसी पर फोकस करते हैं कि ये हमको पहले आना चाहिए। अरे नहीं, उसको छोड़ दीजिए, जो आसान है, जो आप आसानी से समझ सकते हैं, आप उसको पहले देखिए, क्योंकि 40 से 50 परसेंट आसान पूछ रहा है, आपको आसान आ जाएगा तो फिर हार्ड पर भी आप देख लीजिएगा। तो पहले आसान वाला चीज़ समझिए, आसान चैप्टर पढ़िए, आसान वाले पर ध्यान दीजिए तो आपको आ जाएगा। विज्ञान भी सही है, साइंस में ही सबसे पहले आप जितने भी डेफिनेशन यानी जितनी भी परिभाषाएं हैं और जितने भी लॉ है, जो भी नियम साइंटिस्ट लोग दिए, जैसे Newton's law, Ohm's law, Archimedes law, जो भी लॉ है, आप उसको सारे डेफिनेशन यानी सारी परिभाषा को, सारे लॉ को एक अलग कॉपी में लिख लीजिए और पहले उसको याद कीजिए, वह आसान होता है। फिर आप उससे संबंधित जो भी चीज़ें हैं उसको आप पढ़िए, आसानी से आपको समझ में आ जाएगा। तो पहले आप आसान चीज़ों को पढ़ें, हार्ड चीज़ों को नहीं। इसके बाद अगला जो आइडिया है वो ये है कि किसी भी हार्ड टॉपिक को आप तोड़ तोड़ के पढ़ें, छोटे छोटे टुकड़ों में बांट के उसको सीखने का प्रयास करें, तो वह आसानी से समझ में आएगा। एक साथ बड़ा चीज़ को पढ़ना हो तो वो थोड़ा टफ लगता है। नेक्स्ट आइडिया है कि जो भी कमज़ोर बच्चे हैं, ये उनके लिए है कि उनके माता पिता, रिश्तेदार या अड़ोस पड़ोस के लोग उसको इग्नोर करते रहते हैं या अक्सर कहते हैं अरे ये कमज़ोर है, इससे नंबर नहीं आ सकता है, board exam में एवरेज नंबर लाएगा। ये बहुत गलत बात है। हर बच्चे का ब्रेन पावर बहुत तेज़ होता है। ये अलग बात है कि कोई पढ़ाई पे पूरा यूज़ करता है, कोई खेलने पे, कोई और चीज़ में। लेकिन हम अगर ये उसको कहते हैं कि तुम नहीं कर सकता, ये थोड़ा गलत हो जाता है बच्चों के साथ। तो आप उसको इनकरेज कीजिए, आप उसको कहिए कि नहीं बेटा तुम कर सकते हो, कि तुम ये संभव है। और बहुत सारे उदाहरण हैं जो शुरू में कमज़ोर रहा, बाद में बहुत तेज़ हो गया। हाँ, बहुत सारे ऐसे साइंटिस्ट हैं जिसको स्कूल से निकाल दिया गया, बाद में वो महान साइंटिस्ट बन गए। स्कूल में नहीं रखा गया कि उसको कुछ नहीं आता है, वो साइंटिस्ट बन गया। तो कमज़ोर बच्चे को पहले तो इनकरेज करें, और जिनके बच्चे कमज़ोर हैं उनके माता पिता से मैं ये ज़रूर आग्रह करूंगा कि आप छः महीना तक अपने बच्चे को बहादुर बहादुर कहते रहिए, उसको पुरस्कार देते रहिए कि आप बहुत तेज़ हैं, बहुत तेज़ हैं। अब छः महीना बाद देख लीजिए उसका रिजल्ट। क्योंकि मैंने कुछ बच्चों पे ऐसा ट्राई किया है। मैं लगभग बहुत दिनों से, वर्षों से पढ़ाते आ रहा हूँ। कुछ बच्चे मेरे भी लाइफ में ऐसा आए हैं जो बहुत कमज़ोर थे, उसको हमने यही हमेशा बताते रहा कि नहीं यार तुम बहुत अच्छा बन सकता है, फलाने बच्चे बहुत कमज़ोर थे, तेज़ हो गए। कहते कहते आखिरकार वो भी board exam अच्छे से पास कर जाते हैं। तो उनको इनकरेज करें, उनको कभी भी डिमोरलाइज ना करें, इनकरेज करें, वो अच्छा करें। और लास्ट आइडिया है जो यही कि कभी भी किसी भी दूसरे के बात में आकर के किसी विशेष चीज़ पर फोकस ना करें। आप अपने सिलेबस को फॉलो करें, अपने टीचर को फॉलो करें और उसके हिसाब से तैयारी करें। कभी-कभी होता क्या है कि कुछ लोग आके कह दिया अरे यार ये दस क्वेश्चन याद कर लो, इसी से हो जाएगा। ऐसा नहीं करना चाहिए, अक्सर ये खतरनाक होता है। मान लो वो दस क्वेश्चन नहीं आया तो तुमको तो सौ में दस नंबर भी आएंगे, वो भी नहीं आ सकते। तो ये भी नहीं करना चाहिए। अगर कोई कह रहा है ठीक है, उस दस क्वेश्चन को भी हम मेंशन करेंगे, लेकिन जो हमारी तैयारी है वो चलती रहे। तो एक सिस्टमेटिक तरीके से आप तैयारी करते हुए चलिए, हाँ, और इस आधार पे आप board exam में अच्छा से अच्छा नंबर ला सकते हैं। बस आज के लिए इतना ही बच्चों। आपसे मैं पुनः यही आग्रह करूंगा कि मेरे चैनल को अधिक से अधिक सब्सक्राइब करिए और अपने दोस्तों से करवाइए। किसी भी प्रकार की समस्या या कोई जानकारी आपको चाहिए, खास करके मैथ साइंस से संबंधित, तो आप हमें कमेंट करिए, उसका हम हल निकाल के उसका सॉल्यूशन हम आपको भेज देंगे। अभी नए हैं इसलिए थोड़ा सेटअप का अभाव है, समय लग सकता है, लेकिन आपके द्वारा पूछे गए हर एक प्रश्न का उत्तर मैं अवश्य भेजूंगा, हर एक प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मैं अवश्य भेजूंगा। धन्यवाद।